इस प्रोग्राम में मैं इला अपने सभी दर्शकों का स्वागत करती हूँ, अभिनंदन करती हूँ Who am I? मैं कौन हूँ? मैं एक आत्मा हूँ जो इस शरीर में बसती हूँ हमने पिछले भाग में आत्मा के बारे में जाना और उसके साथ गुणों के बारे में जाना जिसमें इसके दो गुण ज्यान और पवित्रता इनके बारे में डिस्कुर्शन किया आगे के गुणों के बारे में जानते हैं सिस्टर थृप्ती से ओम शांती सिस्टित रुप्ती, ओम शांती, तो सिस्टित रुप्ती हमें आप आत्मा के बाकी के पांच गुणों के बारे में बताई है, तो हमने देखा ज्ञान माना नौलिज और पवित्रता माना प्यूरिटी, और जहां ज्ञान है, जहां पवित्रता है, वहां होता है प अगर पवित्रता का foundation नहीं है, अगर हम यह नहीं जानते कि मैं एक पवित्र आत्मा हूँ, मैं यह शरीर नहीं हूँ, अगर यह ग्यान न हो तो selfless love जिसे कहते हैं unconditional love, pure love का वहां रहना असान नहीं है क्योंकि pure love, selfish love, unconditional love इसका base ही है ज्यान, मना मैं आत्मा हूँ, पवित्रत आत्मा हूँ, जब यहाँ निश्चे हमारे मन में बढ़ता है, तब हम सामने वाले को एक आत्मा के फॉर्म में देखते हैं और जब हम एक दूसरे को आत्मा के रूप में देखते हैं तो आपस में selfless love, universal brotherhood की भावना develop होती है पड़ जब हम एक दूसरे को शरीर की फॉर्म में देखते हैं और शरीर के रूप में कब देखते हैं? जब ज्यान की कमी होती है, पवित्रता की कमी होती है तक क्या होता है? किसी भी संबंध में टक्राव होता है, problems होती हैं क्यूंकि सामने वाले को कही कुछ हो न जाएं, उसके शरीर को कही कुछ हो न जाएं इससे मन में चिन्ता, भय, टेंशन, इनसेक्यूरिटी ये सारी बातें घर कर लेती हैं इसलिए प्रेम मोह का रूप ले लेता है और मोह मना attachment to this body ये गलत है, यह सही नहीं है पर प्रेम, प्यार, आपसी भाईचारा, आत्मा का, आत्मा के पती प्यार, यह positive है तो अब जब हमें ज्ञान मिलता है, पवित्वता मिलती है, तब हम यह जानते हैं हम आपस में आत्मा, आत्मा भाई-भाई हैं और हम प्यार से रहते हैं आपस में जो latent हमें प्रेम है एक दुसरे के लिए वह जागुरत होता है और यह प्रेम positive होता है, selfless होता है अभी हम देखें तो हम आपस में किस प्रकार का प्रेम करते हैं मंदिरों में भी ज़ाते हैं, कहते हैं भगवान से हमें प्यार है तो भगवान के साथ भी हम कैसी बाते करते हैं भगवान तो कहते हैं भगवान मुझे अगर एक्जाम में पास कर दोगे तो दो नारियल चड़ाऊंगा अगर मेरी फर्स्ट रैंक आई तो चार नारियल चड़ाऊंगा मना हम भगवान के साथ में क्या कर रहे हैं सौदे बाजी तो नहीं कर रहे हैं तो क्या इसे सेल्फलेस लव कहा जाएगा तो अभी जरूरत है आपस में selfless love की जरूरत है unconditional love की वो तभी हो सकता है जब हमें अज्ञान हो कि सामने वाला आत्मा है पवित्र आत्मा है He is a pure soul और तब वह love की भावना जो की supreme power है जो की supreme गुण है हमारा वह develop होता है झाल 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 झाल